हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी? MAMTA KITCHEN RECIPES में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप सभी के लिए लाई हूँ एक बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस रेसिपी, जो है छेना खीर की रेसिपी। आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया छेना खीर बनी है। दोस्तों, इस स्वादिष्ट छेना खीर की रेसिपी को बनाने के लिए हम छेना बनाएंगे, जिसके हम रसगुल्ले बनाएंगे। इसके लिए मैंने यहाँ पर एक लीटर गाय का दूध लिया है। ध्यान रहे, आपको रसगुल्ले बनाने के लिए गाय का दूध ही लेना है। अगर आपके पास गाय का दूध नहीं है तो आप इसकी जगह कोई भी पैकेट वाला दूध ले सकते हैं। इस दूध को हम धीरे धीरे चलाते हुए उबाल आने तक गर्म कर लेंगे। दूध हमारा गर्म हो गया है, उबाल आ गया है इसमें। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इस दूध को हम ठंडा होने के लिए साइड में रख देंगे। लगभग पंद्रह से बीस मिनट के लिए इसे ठंडा कर लेंगे। हमें कभी भी गर्म दूध का छेना नहीं बनाना है। हल्का गर्म जब हो तभी हम इसका छेना बनाएंगे और तभी एकदम बढ़िया रसगुल्ले बनाने के लिए एकदम परफेक्ट छेना बनेगा, एकदम सॉफ्ट छेना बनेगा। दूध का छेना बनाने के लिए यानी कि दूध को फाड़ने के लिए मैंने यहाँ पर ये टाट्रिक ली है। दो छोटे छोटे पीसेस लिए हैं टाट्रिक के। आप चाहें तो इसका पाउडर भी ले सकते हैं, जो भी आपके पास अवेलेबल हो। इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, लगभग तीन से चार चम्मच पानी मैंने इसमें ऐड किया है और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस टाट्रिक को हम इस पानी में एकदम अच्छे से घोल लेंगे। अगर आपके पास ये टाट्रिक नहीं है तो आप इसकी जगह नींबू या फिर विनेगर भी डाल सकते हैं, जो भी आपके पास अवेलेबल हो। ये दूध भी हमारा हल्का ठंडा हो गया है और अब हम इसमें ऐड करेंगे ये टाट्रिक और पानी का घोल। ध्यान रहे फ्रेंड्स, आपको टाट्रिक और पानी के घोल को थोड़ा-थोड़ा करके डालना है और लगातार इस तरह से चलाते भी रहना है। इस तरह से इस दूध का छेना हम आसानी से बना लेंगे। आप देख सकते हैं कितने आसानी से ये दूध फट गया है और बहुत ही अच्छे से फटा है और एकदम सॉफ्ट छेना बना है हमारा इस दूध से। एक छलनी के ऊपर इस तरह से मैंने एक सूती कपड़ा लिया है और इसमें हम इस पनीर को छान लेंगे। दोस्तों, अगर आप इसी तरह की और भी नई नई रेसिपीज़ देखना चाहते हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन पर क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें। ये देखिए, एक लीटर दूध से हमने इतना छेना बना करके तैयार किया है और अब हम इसे साइड में रख देते हैं। जो ये पानी बचा है उसे आपको फेंकना नहीं है। आप इस पानी को रोटी बनाने में, सब्जी की ग्रेवी बनाने में यूज़ कर सकते हैं। इसमें काफ़ी विटामिन्स और प्रोटीन है। छेने का पानी निकाल लेने के बाद इसे हमें पानी से, साफ़ पानी से इस तरह से अच्छे से वॉश कर लेना है ताकि इसमें टाट्रिक से जो हमने दूध फाड़ा था अगर उसका थोड़ा सा भी फ्लेवर रह रखा है तो वो निकल जाए।
अगर आप दूध में नींबू डालकर इसका छेना बना रहे हैं तो आपको इसे तीन से चार बार पानी में अच्छे से वॉश करना होगा। हमने इस छेने का सारा एक्स्ट्रा पानी निकाल लिया है और अब हम इसे लगभग 15 से 20 मिनट के लिए इस छेने को इस तरह से इस छलनी पे रख देंगे ताकि इसमें जितना भी एक्स्ट्रा पानी हो वो निकल जाए, अगर थोड़ा बहुत रह गया है तो। जब तक हमारा छेना तैयार होता है तब तक हम रसगुल्ले बनाने के लिए चाशनी तैयार कर लेते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पर एक पतीला लिया है और इसमें हम ऐड करेंगे दो कप चीनी और साथ ही हम इसमें पानी ऐड करेंगे। जितनी आप चीनी लें उसका डबल आपको पानी ले लेना है। मैंने यहाँ पर चार कप पानी लिया है इसमें। और अब हम इसे इस तरह से धीरे धीरे चलाते हुए फुल फ्लेम पर चीनी के मेल्ट हो जाने तक पकने देंगे। और ये देखिए कुछ देर के बाद हमारा ये जो छेना है वो भी तैयार हो गया है। इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं रहा है। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया हमने छेना बना करके तैयार किया है। और अब हम इस छेने को इस तरह से हाथों की मदद से मैश कर लेंगे। दोस्तों, रसगुल्ले बनाने के लिए हमें एकदम परफेक्ट छेने की ज़रूरत होती है, तभी हमारे रसगुल्ले एकदम बढ़िया बनेंगे। एकदम मार्केट जैसे सॉफ्ट एंड स्पंजी रसगुल्ले बनाने के लिए वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक देखते रहिए ताकि कोई भी स्टेप आपसे छूट ना जाए। साथ ही मैं इसमें एक चम्मच मैदा ऐड कर रही हूँ और इस मैदे को भी हमें इस छेने में इस तरह से एकदम अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसे हमें हाथों से हथेली की मदद से एकदम अच्छे से मैश कर लेना है। सात से आठ मिनट तक इसको एकदम अच्छे से मैश करने के बाद ये हमारा रसगुल्ले बनाने के लिए एकदम अच्छे से डो बन करके तैयार हो गया है। अब हम इसकी इस तरह से छोटे छोटे बॉल्स बना कर के तैयार कर लेंगे। जिस भी साइज़ के आप रसगुल्ले बनाना चाहते हैं उस साइज़ के आप बॉल्स निकाल सकते हैं। मुझे ये रसगुल्ले खीर में डालने हैं, यानी कि रबड़ी में डालने हैं। मैं यहाँ पर छेने की खीर बना रही हूँ, इसलिए मैं छोटी छोटी बॉल्स बना रही हूँ। इस तरह की सभी बॉल्स हम इसी साइज़ की बना करके तैयार कर लेंगे। इसकी बॉल बनाते हुए आपको ध्यान रखना है, इसमें बिल्कुल भी क्रैक्स नहीं आने चाहिए और हल्के हाथों से इसकी बॉल्स बनानी है। ये देखिए हमने सभी चने की बॉल बना करके तैयार कर ली है। इधर हमारी चीनी भी एकदम अच्छे से मेल्ट हो गई है और अब हम क्या करेंगे, इस चाशनी को हम एक बाउल में, थोड़ी सी चाशनी को इस बाउल में निकाल लेंगे, इसे हम बाद में यूज़ करेंगे। थोड़ी चाशनी निकाल लेने के बाद इसमें हम एक कप पानी और ऐड कर लेंगे। और पानी डाल लेने के बाद जब इस तरह से इस चाशनी में उबाल आ जाए तब आपको इसमें एक एक करके ये रसगुल्ले के पीसेस डाल देने हैं। ध्यान रहे फ्रेंड्स, आपको एक एक करके इसमें रसगुल्ले डालते जाना है, जल्दी जल्दी डालना है ताकि इसके झाग ख़त्म ना हो जाए। जब ये चाशनी के ऊपर इस तरह से ये झाग बनता है, इसी में ही रसगुल्ले पकते हैं, इसी में ही रसगुल्लों का साइज़ बढ़ता है।
आप देख सकते हैं सिर्फ एक किलो दूध से हमने कितना सारा छेना बनाया और छेने से हम कितने सारे रसगुल्ले बना रहे हैं। नॉर्मली हम जब मार्केट से इतने रसगुल्ले लाते हैं तो हमें बहुत महंगे पड़ जाते हैं, लेकिन सिर्फ एक किलो दूध में हमने इतने सारे रसगुल्ले बना लिए हैं। तो दोस्तों, आप सभी इस रेसिपी को घर पर ज़रूर ट्राई कर कर देखिएगा। सभी रसगुल्ले डाल लेने के बाद हमें इसे इस तरह से ढक देना है, लिड को बंद कर देना है और इसे झाग में पकने देना है। बंद करने के बाद ज़्यादा झाग बनेंगे और इसे हमें इस तरह से ढक करके 12 मिनट तक फुल फ्लेम पर पका लेना है। आप चाहें तो 5 मिनट के बाद फ्लेम को थोड़ा सा लो भी कर सकते हैं। लगभग 10 से 12 मिनट हो गए हैं इसे पकते हुए और ये रसगुल्ले हमारे एकदम अच्छे से रेडी हो गए हैं। मैं आपको इसे चेक करके भी दिखा देती हूँ कितने बढ़िया रसगुल्ले बने हैं। रसगुल्ले के बन जाने के बाद इसका टेम्परेचर थोड़ा लो करने के लिए और रसगुल्लों को ऐसा ही सॉफ्ट और स्पंजी बनाए रखने के लिए हम इसमें ऐड करेंगे पानी। लगभग एक कप के करीब हम इसमें पानी इस तरह से ऐड कर लेंगे। फ्रेंड्स, इस तरह से पानी ऐड कर लेने से क्या होगा कि जो ये रसगुल्ले हैं वो बाद में भी इसी तरह के गोल गोल और स्पंजी रहेंगे, बिल्कुल भी टाइट नहीं होंगे। हमने इसमें एक कप पानी ऐड कर लिया है और जो ये रसगुल्ले हैं वो एकदम अच्छे से तैयार हो गए हैं। गैस की फ्लेम को हम ऑफ़ कर देंगे और इन रसगुल्लों को हम एक बाउल में निकाल लेंगे। जिस बाउल में हमने पहले चाशनी निकाली हुई थी उसी बाउल में हमें इन सभी रसगुल्लों को निकाल लेना है। तो फ्रेंड्स, देखा आपने कितनी आसानी से हमने कितने बढ़िया ये स्पॉन्जी रसगुल्ले बना करके तैयार कर लिए हैं और ये बहुत ही टेस्टी बने हैं, एकदम मार्केट जैसे बने हैं और आप इनका टेक्सचर भी देख सकते हैं कितना बढ़िया है। इन सभी रसगुल्लों को हमने इस बाउल में निकाल लिया है। अब हम इसे साइड में रख देते हैं, तब तक हम आगे की प्रोसेस करते हैं। यहाँ मैंने एक आयरन की कढ़ाई में एक लीटर दूध लिया है। इसे हम इस तरह से धीरे धीरे चलाते हुए उबाल आने देंगे इसमें, ताकि ये दूध नीचे लग ना जाए। इसलिए हमें स्टार्टिंग में इस दूध को इस तरह से चलाते रहना है और गैस की फ्लेम को हाई रखना है। ये देखिए फ्रेंड्स, दूध में उबाल आ गया है। दूध में उबाल आ जाने के बाद हमें इसे इस तरह से बीच-बीच में चलाते हुए इस दूध को लगभग आधा हो जाने तक पका लेना है। दूध उबल उबल कर आधा हो गया है। आप देख सकते हैं दूध का टेक्सचर, दूध गाढ़ा भी हो गया है। अब हमें गैस की फ्लेम को लो मीडियम कर देना है और इसमें हम ऐड करेंगे चीनी। मैं यहाँ पर हाफ कप चीनी ऐड कर रही हूँ। चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। अगर आपको मीठा ज़्यादा ही पसंद है तो आप इसमें थोड़ी सी चीनी और भी डाल सकते हैं, या फिर कम पसंद है तो थोड़ा कम भी डाल सकते हैं। चीनी को हम इस दूध में मेल्ट होने देंगे और इसके साथ ही हम इसमें कुछ ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर लेंगे। ड्राई फ्रूट्स में मैंने यहाँ पर काजू, बादाम और पिस्ता लिए हैं, जिन्हें मैंने छोटे-छोटे स्लाइसेस में कट कर लिया है।
आप इसमें अपने पसंद के ड्राई फ्रूट्स भी डाल सकते हैं या फिर आप इसे अवॉइड भी कर सकते हैं। साथ ही मैंने इसमें हाफ़ टेबल स्पून इलायची पाउडर ऐड किया है, जिससे इसमें काफ़ी अच्छा फ्लेवर आ जाएगा। साथ ही मैं इसमें केसर भी डाल रही हूँ। मैं यहाँ पर कुछ केसर के रेसे ऐड कर लेती हूँ। अगर आपके पास है तो आप केसर डाल सकते हैं, वरना आप इसे अवॉइड भी कर सकते हैं। केसर का बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, बहुत अच्छा कलर भी आता है और बहुत ही अच्छी खुशबू भी आ जाती है इसमें, जिससे ये खाने में और भी टेस्टी लगेगी। तो दोस्तों, इस केसर को हम इस तरह से इस दूध में मिक्स कर लेंगे अच्छे से। इधर हमारे ये रसगुल्ले भी एकदम अच्छे से सेट हो गए हैं। इन्हें हमने ठंडा होने के लिए साइड में रख दिया था और ये देखिए कितने अच्छे रसगुल्ले बने हैं, बहुत ही स्पॉन्जी बने हैं, आप देख सकते हैं। एकदम रुई जैसे सॉफ्ट रसगुल्ले बन करके तैयार हुए हैं और ये अपने शेप में आसानी से आ जाते हैं। इनकी सारी हमने चाशनी निकाल दी है और ये देखिए कितनी आसानी से सारी चाशनी को ऑब्जर्व भी कर लेते हैं बहुत ही जल्दी। और अब हम इन रसगुल्लों को इस दूध में डालेंगे। इन रसगुल्लों को हमें इस तरह से हल्का हल्का निचोड़ लेना है ताकि इसमें जितनी भी एक्स्ट्रा चाशनी है वो निकल जाए, लेकिन इनका जो मीठापन है रसगुल्लों का वो ना जाए। इसलिए इन रसगुल्लों को हल्का प्रेस करते हुए इनकी एक्स्ट्रा चाशनी को हमें निकाल लेना है और इस तरह से दूध में डिप करते जाना है। एक एक करके हम इन सभी रसगुल्लों को इस दूध में डिप कर देंगे। तो दोस्तों, जब भी आपका कुछ मीठा खाने का मन करे, कुछ अलग हटके खाने का मन करे, तब आप इस रेसिपी को ट्राई कर सकते हैं। साथ ही आप इसे किसी पार्टी और फंक्शन में भी बना सकते हैं, ये बहुत ही यम्मी बनेगी। और ये छेने की मिठाई, ये छेने की खीर तो सभी को वैसे ही बहुत पसंद होती है, तो आप इसे बिना सोचे समझे कभी भी ट्राई कर सकते हैं। सभी आपकी तारीफ़ें करते नहीं थकेंगे अगर आप इस तरह से ये छेना खीर बना लेंगे तो। सभी रसगुल्ले डाल लेने के बाद इसे हमें गर्म दूध में लगभग एक मिनट तक इस तरह से चला लेना है। गैस की फ्लेम को हमें बिल्कुल लो रखना है। अब हमें गैस की फ्लेम को ऑफ कर देना है। तो लीजिए दोस्तों, ये सुपर टेस्टी और डिलीशियस सबकी फेवरेट ये छेना खीर बन करके तैयार हो गई है। आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया बनी है। मैं आपको इन रसगुल्लों को कट करके भी दिखा देती हूँ, ये रसगुल्ले कितने सॉफ्ट बने हैं। आप इन रसगुल्लों का टेक्सचर देख सकते हैं कितने सॉफ्ट और जालीदार बने हैं। जो दूध की रबड़ी है वो भी रसगुल्लों में एकदम अच्छे से अंदर तक अब्जॉर्ब की हुई है। आप चाहें तो इन रसगुल्लों को बिना रबड़ी के भी खा सकते हैं, तब भी ये बहुत ही टेस्टी बनेंगे। रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। आप सभी का लाइक मेरे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मेरे को बहुत मोटिवेट करता है और भी अच्छी अच्छी नई नई रेसिपीज़ लाने के लिए। इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपका कोई भी डाउट रह जाता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं, मैं आप सभी के डाउट्स को ज़रूर क्लियर करूँगी। ऐसे ही मज़ेदार, टेस्टी और डिलीशियस रेसिपीज़ को देखने के लिए अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन पर क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें। और साथ ही एक बार आप सभी मेरे चैनल पर ज़रूर विजिट करिएगा, आपको कई तरह की मिठाइयाँ, कई तरह की सब्जियाँ, कई तरह के अचार की रेसिपीज़ देखने को मिलेगी और भी कुछ नया सीखने को मिलेगा। एक बार आप सभी मेरे कहने से इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कर कर देखिएगा और कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको और आपके परिवार को ये स्वीट डिश कैसी लगी।
तो चलिए दोस्तों, आप इस स्वादिष्ट छेने खीर का मज़ा लीजिए। मैं मिलती हूँ आपसे नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय।